आज अपने पास Crossbit Ignite LYT आर आप देख सकते हो लुक्स में काफी बड़ा साइस है क्योंकि यहां पर आपको 1.69 इंच का लार्ज दिस्प्ले देखने को मिल रहा है साथी में डवल कर डिस्प्ले इन्होंने प्रवाइट कर रखा है जिस वए से लुक्स में काफी यता बहतर ही इन होने वाला है और इसका प्राइस इन्होंने रखा है सिर्फ 2,000 रुपीज सो आज हम वही देखेंगे कि क्या यह वै कर रखा है इसके बारे में भी देख लेंगे और 12 sports mode आपको यह देखने को मिल जाएगा सो चलिए देख लेते अंबॉक्सिंग बाकी की बाते बाद में करेंगे सो ऐसा दिखता है क्रॉस बीट का बॉक्स इसकी उपर का पेपर हटा लेते हैं तो पेपर हटाते हैं आप दे स्कैन करके आपको मुबाइल आपको डाउनलोड कर लेना है और निचे के साइड इन्होंने अपना MRP प्राइस रखा है 4,999 रुपेस चलिए अब इसको अन्बॉक्स करके देखते हैं इसका अन्बॉक्सिंग एक्स्पीरियंस कैसा है सो अन्बॉक्स करते ही हेलो नमस्ते ब सकते हो यह कोई कि स्टाइड इसके अंदर कुछ नहीं एक बार कोड मुबाइल डाउनलोड करने का और अगर इसे स्कैन करके फर्म भर देते हो तो क्रॉस्पीट आपको एक स्क्रीन गार्ट प्रोवाइट करेगा वाच के लिए और यूजर मैनुल नहीं मिला शायद बॉक वाच के कंपरेशन में इसका डिस्प्ले कुछ जादा ही कर्व है जैसे कि आप खुदी देख सकते हो और इस वाच में इन्होंने प्लास्टिक का फ्रेम प्रवाइट कर रखा है जिसका लुक बहुत ही अच्छा है एक प्रीमियम लुक आपको रिपरेशन करेगा आप अच्छा भी लग रहा है क्योंकि 2.5D डबल कर डिस्प्ले आपको यहां देखने को मिल रहा है और आपको बताई यह सिलिकॉन बैस्ट होता है इसकिन के लिए रैशेस या इचिंग का प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करना पड़ेगा काफी जड़ा सॉफ्ट है आप देख झाल देख सकते हैं जैसे कर देख सकते हो वाच का वेट है और 38 गिराम जो कि काफी ज्यादा लाइट वेट है अगर आप उपर के साइट करते हो तो यहां पर आपको काफी सारे सेटिंग्स देखने को मिल रहा है जैसे ब्राइट डिस्टर्ब फाइंड माइफोन जो की इस देखने को मिल रहा है आप देख सकते हो honeycomb menu इस तरीक के दिखता है जो की एकदम latest features है smartwatch में list menu उसके बाद आता है brightness vibration on-off theater restart power of about app and code यहाँ पर भी आपको बारकोड देखने को मिल रहा है इससे scan करके आप इसके mobile आपको download कर सकते हो और अगर आप नीचे के exercise right करते हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा detailing देखने को मिल जाएगा फिर आता है sleep HR monitor exercise आप सारे sports mode को access कर सकते हो फिर आता है BP SPO2 weather जो मैंने आपको पहले बताया सेम है camera music control music control काफी बहतरीन है आप इससे online offline music को control कर सकते हो लेकिन volume को up-down नहीं कर सकते है तो यह थोड़ा old version का लगा मुझे और अगर आप राइट सारे स्लैट करते हो तो फिराता स्पोर्ट स्लीप HR exercise BP SPO2 weather chatter player breathe stop watch alarm countdown flashlight settings को मैंने पहली आपको बता दिया अगर वाच के दिस्प्ले कौलिटी की बारे बात करें तो यहां पर आपको 1.69 इंच का IPS दिस्प्ले देखने को मिल रहा है 240-280 resolution के साथ इसका डिस्प्ले और बेकार भी नहीं है average display quality आपको यहां दे देखने को मिल रहा है तो चलिए चलते हैं sunlight में और आप देख सकतो इस sunlight में भी visible है इसका डिस्प्ले सो कड़ती धूप में भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हो क्योंकि आप देखे सकतो result आपके सामने है एकदम धूप में गर्मी के सीजन में मैं आपको इस्तमाल करके दिख आप अल्का साथ करके तो पूरा हो जाता है ऐसा नहीं है आप हलका साथ करोगे तो हलका साथ करोगे तो पूरा सर से स्लाइब हो जाता है तो इसका sliding भी काफी ज़्यादा बहतर ही लगा मुझे सो ओल ओगा देखा जाए तो user experience बैस लगा मुझे और वेकप हैंड कैस्च न लेकीन एक मिनित में सिर्फ एक ही राए अगर अगर आपपर लेकर आऊगे तो इसका डिस्पले आँ नहीं होता एक मिनित में इसका डिस्प्ले on होगा तो यह मुझे ठीक नहीं लग रहा है, लेकिन आप बटन दबा के डिस्पले अन कर सकते हो, और कंपनी क्लीम करते हैं कि यह आपको 7 डेस का बैटरी बेकप प्रवाइट करेंगा, लेकिन मुझे सरी 4 डेस का ही बैटरी बेकप प्रवाइट किया, मैं 80% brightness में इसके इस्तेमाल कर रहा था, और मैंने auto heart rate को भी कर रहा था, और drinking water reminder को भी off करके रहा था, sedentary alert को on करके रहा था, और मैंने सारे notification and call reminder को on करके रहा था, और इसका charging time में अप्रवाइट 90 minute 10 watt charger से, और मैं आपको बतना चाहूँगा कि watch का font थोड़ा बड़ा है, जिस वाइसे अगर आप अपने parents को gift करना चाते हो, तब तो ये best choice बन जाता है, लेकिन अगर आप खुद के लिए खरीदना चाते हो, तब तो मैं तो आपको मनाई करूँगा, क्योंकि इसका font काफी ज़दा बड़ा है, जिस वाइसे इसका जो UI है, थोड़ा old version का लग रहा है, और आपको पाता हिए ये ये यंग स्टर को छोटे font पसंद होते हैं, जैसे कि आप देख सकतो, इन्होंने काफी ज़दा easy और user friendly बनाया है, इसके home में आपको पूरे दिन भर का डाटा देखने को मिल जाएगा, कि आप कितना किलोमेटर चले हो, कितना चले हो, हार्ट रेट कैसा है, ब्लेट प्रेशर कैसा है, स्लीप मॉनिटर कैसा है, और second option में पहला आता है, वाच फेसे हो, जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको 100 प्लस वाच फेसेज देखने को मिल रहा है, और इसका कस्टमाइजेशन भी ठीठी की है, आप यहाँ पर टाइम एड कर सकते हो, और टाइम के पोजिशन को उपर नीचे कर सकते हो, साथ ही में आप step count, sleep और heart rate और date को आप यहाँ पर चाहो तो add कर सकते हो, या फिर आप remove कर सकते हो, जैसे कि आप खुदी देख सकते हो, और आप color change कर सकते हो इनका, और आप background wallpaper भी अपने पसंद का लगा सकते हो, और second option में आता है notification, यहाँ से आप सारे call, message और social media के notification को on या off कर सकते हो, साथ ही में आप another app का भी notification on कर सकते हो, लेकिन सारा एक ही बारी में on हो जाएगा, एक एक करके आप off नहीं कर सकते हैं, शोचल मीडिया के अलावा जो another apps होते हैं, और इसमें आपको call notification रिसीव होगा, आप call पिक नी कर सकते हैं, लेकिन आप call काट कर सकते हो, साथ ही में आप call को silent में कर सकते हो, call watch से silent होगा, फोन से नहीं, फिर आता है alarm, camera, फिर आता है another, फाइन डिवाइस के हजब से आप यह ढून सकते हो, कि आपने watch कहां रखा है, watch vibrate करता है, और आप do not disturb को भी on off कर सकते हो, यहां से फिर आता है, reminder to move, अगर आप एक घंटे तक एक ही जगह पर बैठे हो, तभी आपको notify करके बताता रहेगा, कि आपको थोड़ exercise कर लेना चाहिए, हर घंटे नहीं बचता है, अगर आप एक घंटे तक एक ही जगह पर बैठे हो, तभी बचता है, और timing इन्हों नहीं fit कर रखा है, 70 alerts सुबह के 10 बज़े से, रात के 10 बज़े तक ही बज़ेगा, उसके बाद नहीं बचेगा, और इसमें आपको कोई भी कस्टमाइजेशन का फीचर्स देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही आप वीक के पटिकुलर डे को बंद कर सकते हो, जैसे संडे सटर्डे आफ रहत है, तो इस दिन आप बंद कर दो, तो वो फीचर्स आपको इसमें नहीं मिल रहा है, यह भी मुझे बहुत बड़ा ड्रॉबैक लगा, इसके मुबाइल अप में यह फीचर्स तो होना ही चीए था, और अगर आप कंटिन्योस हार्ट रेट को अंद करकते हो, तो यह frequently heart rate टेस्ट करता रहेगा, तो यह बैटरी बहुत ज़्यादा consume करता है, फिर आता है music control, language यहाँ पर आपको हिंदी नहीं मिल रहा है, तो पताने language दिया ही क्यों है, और यहाँ पर आपको 5, 10, 15, 20 का screen on time का features देखने को मिल रहा है, तो यह भी मुझे पैस लगा इस watch में, क्योंकि यह features बहुत ही कम watch में होते हैं, quick view, यह है hand gesture, इसे आप off मत करो, पानी रहने दो, पर drinking water reminder का भी features आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, और आप चाहो तो इसके time period को अपने according कस्टमाइज कर सकते हो, कि आपको एक घंटे बाद notify चाहिए या फिर दो घंटे के बाद जास आप चाहो, फिर आता है weather, उसके बाद आता है physical cycle reminder, यह women's के लिए है menstrual alert का, और थार्ड option में आके आप goal set का सकते हो कि आपको दिन भर में कितना distance cover करना है, कितना calorie burn करना है और कितना step आपको चलना है, यही था एक short intro, चलिए अभी एक step कर लेते हैं, 1929 steps, तो जैसे कि आपने देखा कि step का आपको ठीक ठीक ही है, और अगर distance track की बाले बाद करें तो इसका distance track का accuracy भी आपको 80% ही मिलेगा, अगर आप phone को pocket मिलेके घूमते हो तो calorie burn की बाले बाद करें तो calorie burn की उपर आप 70% ट्रस्ट कर सकते हो, क्यूंकि हर एक device का calorie burn अलगी होता है, और कोई भी device आपको एकदम accurate calorie burn नहीं बाता सकता, अभी तक ऐसा device नहीं आया है, और जब तक आप watch कराए में नहीं पहनते हो, यह heart rate, BP, SPO2 टेस्ट नहीं करेगा, और heart rate monitor मने इस पर test किया थो, तो आप देख सकते हो, heart rate monitor का accuracy भी काफी ज़्याद भैतरीन लगा मुझे, आप देख सकते हो, watch और oximeter का rating almost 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 same है, और SPO2 का accuracy भी कुछ खास impression नहीं है, आप देख सकते हो, पहले यह दिखा है, 97 फिद दिखा रहा है, 96, 98 और 99 कभी नहीं दिखाता है, और आप देख सकते हो, oximeter में दिखा रहा है, 98, so अभी blood pressure accuracy test भी कर लेते हैं, क्योंकि वो बहुती कम watch में ही accurate दिखाता है, और watch rating दे दिया 118 by 74, और machine में आना बाकी है, तब तक एक और test लगा देते हैं, और machine में भी आ गया है 120 by 74, और watch में आया है 113 by 78, आप सोच रहे होंगे कि accurate है, बर दोस्तो suspense आना भी बाकी है, मेरा blood pressure normal है, और watch में भी इन्होंने normal blood pressure को ही set कर रखा है, इसलिए दोनों का match कर गया, अभी मैं थुरा सा workout करके आता हूँ, अपने blood pressure को बढ़ा के फिर मैं आपको दिखाता हूँ, तो अभी आप देख सकते हो, watch ने rating दिया है 123 by 78, जो कि normal है, और machine में आया है 142 by 73, मैंने आपको बताया था, कि मैं work out कर क्या हूँगा, और machine का बढ़ जाएगा, तो machine का बढ़ गया, आपके satisfaction के लिए एक और टेस्ट कर लेते हैं watch में, तो watch में आया है 122 by 76, अभी भी नॉर्मल दिखा रहा है, आप समझ ही काई होंगे कि blood pressure बस इन्होंने एवी एवी नाम के लिए दे रखा है, काम नहीं करता है, और इसमें आपको IP68 का water resistance देखने को मिल रहा है, तो चलिए करते हैं water test, one minute water test करके देखेंगे, survive करता है, या dead हो जाता है, जैसे कि आपने देखा कि one minute हो चुका है, हातों में और डिस्प्ले में पानी होने के वज़े से touch ठीक से काम नहीं कर रहा है, ठीक से पोच लेता हूँ, सो हातों को पोचने के वज़े से अभी result आपके सामने है, survive कर लिया watch, अभी भी एकदम smooth तरीके से, काफी ज़दा smooth तरीके से काम कर रहा है, और IP68 water resistance आपको one meter water resistance प्रवाइड करता है, सो आप इसका इस्तमाल swimming pool के अंदर नहीं कर सकते, लेकिन आप बारिश में, shower में इसका इस्तमाल कर सकते हो, watch आपका खराब नहीं होगा,